डियर स्टूडेंट्स, मैं एजाज फिर से एक बार आपका वेलकम करता हूं, स्वागत करता हूं आपका अपना यूट्यूब चैनल ब्रिलियंट Knowledge में। video में आगे बढ़ने से पहले छोटा सा एक रिक्वेस्ट है, video यदि आपको अच्छा लगे तो एक लाइक कीजिएगा, साथ ही इस तरह के वीडियोस को आगे भी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके एल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो चलिए video को शुरू करते हैं। देखिए, प्रश्न है कि asahyog andolan ko gandhi jee ने क्यों स्थगित किया। स्थगित करना मतलब रोकना, यानी गाँधीजी ने जो है asahyog andolan को स्थगित कर दिया, क्यों रोका, उसी बात को हमें उत्तर में बताना है। देखिए, ये प्रश्न Bihar Board का जो एनसीईआरटी किताब है इतिहास का, उसमें नहीं है, फिर भी ये क्वेश्चन कई बार परीक्षाओं में पूछे गए हैं, इसलिए इस क्वेश्चन पर मैं एक video आपके लिए लेके आया हूं। तो चलिए उत्तर में देखते हैं कि asahyog andolan को गाँधीजी ने क्यों स्थगित किया, क्यों रोका। देखिए यहां पे क्या है, गांधी जी द्वारा चलाया गया asahyog andolan सत्य और अहिंसा के सिद्धांत पर आधारित था। किस पर आधारित था? सत्य और अहिंसा के सिद्धांत पर आधारित था। सत्य का मतलब होता है क्या? सही, यानी गांधी जी का जो asahyog andolan था ये सही के रास्ते में था और अहिंसा के सिद्धांत पर था। अहिंसा का मतलब हिंसा नहीं करना है। हिंसा का मतलब क्या होता है कि किसी का कत्ल कर देना, किसी पर हमला करना, किसी को नुकसान पहुंचाना, देश के संसाधनों को नुकसान पहुंचाना, जला देना, इसको हिंसा बोलेंगे। और इसके आगे में आ लगा हुआ ना, अहिंसा का मतलब इस, इस सब चीजों को नहीं करना है। मतलब अहिंसा का मतलब कि asahyog andolan अहिंसा पर आधारित था, मतलब इसमें किसी तरह का किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना है, तो इस सिद्धांत पर आधारित था। लेकिन छोटा सा एक घटना को लेकर के गांधी जी ने asahyog andolan को स्थगित कर दिया था, रोक दिया था। वो घटना क्या था, देखिए, देखिए यहां पे, लेकिन 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर, उत्तर प्रदेश, कब? 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर, जो कि उत्तर प्रदेश राज्य में है, के चौरी चौरा नामक स्थान पर, यानी गोरखपुर में एक जगह का नाम है चौरी चौरा, नामक का मतलब होता है नाम का, इसी नाम का जो स्थान है उस स्थान पर आंदोलनकारियों ने, आंदोलनकारी किसको बोलेंगे? जो आंदोलन करता है उसको आंदोलनकारी बोलेंगे। आंदोलनकारियों ने पुलिस थाना पर हमला कर, किस पर हमला किया था? पुलिस थाना पर हमला कर 22 पुलिसकर्मी को जिंदा जला दिया था। देखिए कितना हिंसक घटना किया था। गांधी जी क्या बोले थे कि ये जो आंदोलन है वो अहिंसा के सिद्धांत पर रहेगा, किसी पर नुकसान नहीं पहुंचाएंगे हम। लेकिन आंदोलनकारियों ने 22 पुलिस कर्मियों को जिंदा जला दिया था, जो कि काफी एक हिंसक घटना था। हिंसक, हिंसक मतलब हिंसा करने वाला। यहाँ पे आंदोलनकारी वही थे जो असहयोग आंदोलन को गांधी जी के साथ चला रहे थे। बस यही घटना के कारण जो है गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया। तो आगे देखिए, क्योंकि आंदोलन सत्य और अहिंसा पर आधारित था, इसलिए इसी हिंसक घटना के कारण, ये जो ये जो 22 पुलिस कर्मियों को जलाया था, ये जो हिंसक घटना था, हिंसा करने वाला जो घटना था, इसी के कारण गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया था, मतलब रोक दिया था। तो मैं उम्मीद करता हूं video आपको समझ में आया होगा।